किडनी मरीजों के लिए सबसे ज़रूरी होता है आहार, इसलिए ज़रूरी है कि किडनी के मरीज अपने आहार में बदलाव लाएं। किडनी को स्वस्थ रखने के लिए ऐसे आहार का सेवन करना ज़रूरी होता है जिसमें अधिक मात्रा में protein, calcium, sodium, carbohydrate, potassium, magnesium और फास्फोरस ना हो, क्योंकि ऐसे आहार किडनी के काम में दबाव डालते हैं जिससे किडनी सही तरह से अपना काम नहीं कर पाती। अपनी किडनी को स्वस्थ रखने के लिए आपको कौन से आहार लेने चाहिए, किन आहारों से परहेज करना चाहिए और कितनी मात्रा में चीज़ों का सेवन करना चाहिए, आपको इन बातों का ध्यान रखना होता है, जिसके लिए हम हमेशा अपने चैनल के माध्यम से आपको किडनी से जुड़ी सभी प्रकार की जानकारी देते हैं। नमस्कार, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे YouTube channel stop kidney dialysis में, जहां हम आपको किडनी से जुड़ी संपूर्ण जानकारी देते हैं। ऐसे ही आज हम एक खास विषय पर आपसे चर्चा करेंगे और ये विषय इसलिए भी खास है क्योंकि ये हमारे एक दर्शक Suhas Raut जी द्वारा पूछा गया एक सवाल है। सबसे पहले तो सुहास जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका ये सवाल पूछने के लिए। हम इस सवाल का जवाब जरूर देंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सारी जानकारी आसानी से पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। बढ़ते हैं अपने विषय की तरफ और बात करते हैं किडनी के लिए fish फायदेमंद है या नहीं। मछली का सेवन non-veg में सबसे अधिक किया जाता है। मछली में हाई protein होता है जो आपके स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होता है। मछली का सेवन आपके शरीर के सभी अंगों को मजबूत रखता है और साथ ही आपकी किडनी के लिए अच्छा माना जाता है। मछली में लो फैट होता है और इसमें भरपूर मात्रा में protein, omega-3 एसिड्स पाए जाते हैं। यह आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदेमंद होती है। किडनी को स्वस्थ रखने के लिए मछली का सेवन काफी लाभदायक माना गया है क्योंकि इसमें पाए जाने वाले पौष्टिक तत्व आपके शरीर में उन सभी चीजों की कमी को पूरा करते हैं जो आपकी किडनी में समस्या को बढ़ा सकते हैं। किडनी को स्वस्थ रखने के लिए आप मछली का सेवन कर सकते हैं, लेकिन किडनी के मरीजों के लिए मछली का सेवन वर्जित होता है। मछली में भरपूर मात्रा में protein पाया जाता है जो किडनी के काम में रुकावट डालने का काम करता है, इसलिए किडनी के मरीजों को मछली का सेवन वर्जित माना जाता है। लेकिन जिनका डायलिसिस चल रहा हो उस समय मरीज को अधिक protein की आवश्यकता होती है, जिसके लिए डॉक्टर कई बार fish अलाउ कर देते हैं। ये डॉक्टर या डाइटिशियन पर निर्भर करता है कि मरीज को मछली का सेवन करना है या नहीं। आइए बात करते हैं मछली खाने के कुछ फायदों के बारे में। मछली के सेवन का सबसे पहला फायदा है कैंसर जैसी गंभीर समस्या को दूर करने में मदद। जो लोग नियमित रूप से मछली का सेवन करते हैं उन्हें कैंसर होने का खतरा कम होता है। मछली में omega-3 fatty acid ज्यादा मात्रा में पाए जाते हैं जो शरीर में कैंसर सेल्स को बढ़ने से रोकते हैं। इसका अगला फायदा है दिमाग को एक्टिव रखे। मछली का सेवन दिमाग को तेज और एक्टिव रखने में मदद करता है, जिससे मेमोरी पावर अच्छी होती है। साथ ही मछली में protein पाया जाता है जो दिमाग में नई कोशिकाओं को बनाने में मदद करता है। मछली खाने का अगला फायदा है यह आपके हार्ट को सुरक्षित रखता है। जो लोग हार्ट के मरीज हैं उन्हें मछली का सेवन काफी फायदेमंद होता है। मछली में पाए जाने वाला फैटी एसिड आपके हार्ट और मांसपेशियों को मजबूत बनाने में मदद करता है।
मछली में लो फैट होता है जो शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ने नहीं देता और इससे आप हार्ट अटैक और हार्ट ब्लॉक जैसी गंभीर समस्या से दूर रहते हैं। अगला फायदा है हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करें। मछली का सेवन करने से हाई बीपी की समस्या कम होती है। अगर आपको हाई बीपी की समस्या है तो आपके लिए मछली का सेवन काफ़ी लाभदायक है। मछली में लो फैट पाया जाता है जो ब्लड प्रेशर की समस्या को दूर करता है। हाई बीपी की समस्या किडनी में खराबी का कारण बन सकती है, इसलिए इस बात का ध्यान रहे कि जिन्हें किडनी में कोई भी परेशानी है उन्हें मछली का सेवन बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं करना है। fish के सेवन का अगला फायदा है कि आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को मजबूत बनाता है। जिनका पाचन तंत्र कमजोर होता है उन्हें कई बीमारियां घेर लेती हैं, क्योंकि पाचन तंत्र मजबूत न होने पर आपके द्वारा लिया गया आहार सही तरह से डाइजेस्ट नहीं होता, जो आपकी किडनी के लिए हानिकारक हो सकता है। fish का सेवन करने से आपका डाइजेस्टिव सिस्टम ठीक रहता है, जिससे आपके शरीर के बाकी अंग भी स्वस्थ रहते हैं। साथ ही fish का सेवन तनाव जैसी समस्या को दूर करने में सहायक होता है। जो लोग डिप्रेशन में होते हैं उन्हें अक्सर डॉक्टर omega-3 के कैप्सूल्स देते हैं और मछली में ये प्राकृतिक रूप से पाया जाता है। जिन्हें डिप्रेशन की दिक्कत है और वो non-veg का सेवन करते हैं तो उनके लिए मछली एक अच्छा विकल्प है। इसके सेवन से शरीर में शुगर का स्तर ठीक रहता है। fish में पाया जाने वाला protein आपकी मसल्स को मजबूत बनाने में मदद करता है, साथ ही ये आंखों के लिए भी फायदेमंद है। तो ये है fish के कुछ फायदे जो आपकी किडनी को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं, पर किडनी के मरीज इसका सेवन बिना डॉक्टर की सलाह के न करें। किडनी को स्वस्थ रखने के लिए अपने आहार में बदलाव के साथ-साथ अपनी जीवन शैली में बदलाव भी जरूरी है। इसके लिए आप अपने जीवन में योग और आयुर्वेद को जरूर शामिल करें, इससे आपकी किडनी स्वस्थ रहेगी। आयुर्वेद आपकी जीवन शैली में एक अच्छा और बेहतर बदलाव है जिससे आपका जीवन स्वस्थ रहता है। अगर आप किडनी की समस्या से परेशान हैं तो इसके लिए आप Karma Ayurveda से संपर्क कर सकते हैं। Karma Ayurveda उपचार केंद्र में आपको किडनी से जुड़ी सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान मिलता है और ये उपचार पूरी तरह प्राकृतिक है जिसका कोई दुष्प्रभाव नहीं है। Karma Ayurveda उपचार केंद्र में आपको सफल इलाज के साथ-साथ बेहतर आहार की जानकारी भी दी जाती है जो आपके स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है। Karma Ayurveda में आप डायलिसिस और किडनी ट्रांसप्लांट जैसी समस्या से दूर रहते हैं और पूरी तरह आयुर्वेदिक इलाज प्राप्त करते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही अपने विचार और सुझाव भी आप हमें कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं। अगर आप किडनी की किसी भी समस्या से परेशान हैं तो आप हमें व्हाट्सएप के माध्यम से भी संपर्क कर सकते हैं। हमारा नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। तो आज के लिए बस इतना ही। अब मैं आपसे विदा लेती हूँ और मैं फिर मिलूंगी एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।